हेलो एवरीवन, ये है Revit architecture का basic to advance tutorial full series Hindi में। तो स्टार्ट करते हैं Revit. सबसे पहले मैंने जो Revit इंस्टॉल किया हुआ है 2016 का, ये रहा, इस पर मैंने डबल क्लिक किया और ये ओपन हो चुका है। Revit architecture एक आर्किटेक्चर सॉफ्टवेयर है। आपको पता है कि आर्किटेक्चर करता क्या है। वो आर्किटेक्चर हमारा एक प्लान बनाता है, मैप बनाता है और 3D building भी बना सकते हैं हम, उसमें इंटीरियर डिज़ाइन भी कर सकते हैं हम, इसमें ड्राफ्टिंग भी हम कर सकते हैं। तो प्रोजेक्ट बिल्डिंग का के अलावा और भी किसी चीज़ का हो सकता है, कोई फैक्ट्री हो सकती है, कोई ग्राउंड हो सकता है, तो डिफरेंट टाइप के प्लम्बरिंग का प्रोजेक्ट हो सकता है, कंस्ट्रक्शन का, आर्किटेक्चर का, किसी भी तरह का प्रोजेक्ट हमारे पास हो सकता है। तो Revit architecture में बेसिक टू एडवांस में प्रोजेक्ट भी हम करेंगे, तो पूरी सीरीज़ को आप देख सकते हैं। उसके लिए आपको सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना होगा और बेल आइकन पर क्लिक करना होगा। इसके अलावा जो civil engineering सॉफ्टवेयर है, etabs, staad pro, उनकी सीरीज़ ऑलरेडी अपलोडेड है, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले जब हमने Revit architecture को ओपन किया तो यहाँ पे कुछ इमेजेस आ रही हैं, ये इमेजेस, ठीक है, और यहाँ पे आ रहा है न्यू, उसके पास लिखा हुआ रहा है टेम्पलेट। देखिए कोई जितनी भी सॉफ्टवेयर हैं, AutoCAD, staad pro, ETABS, जितने भी सॉफ्टवेयर हैं, सब में एक चीज़ किस कुछ में नहीं देखने को मिलती, लेकिन ज़्यादातर में देखने को मिलती है कि टेम्पलेट क्या होता है। टेम्पलेट को हम कह सकते हैं एक लेआउट होता है या टेम्पलेट एक फॉर्मेट होता है। मान लीजिए जैसे आर्किटेक्चर है तो जैसे टेम्पलेट सेलेक्ट करने के लिए आ रहा है, प्लम्बरिंग का अलग आ रहा है, कंस्ट्रक्शन का अलग आ रहा है, आर्किटेक्चर का टेम्पलेट अलग पहले से सेव है, यानी कि उनकी जो सेटिंग्स है आइकन्स की, यूनिट्स की, वो उस प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग सेट है पहले से, हमें अलग से कुछ ज़्यादा उसमें नहीं करना, ठीक है। प्लम्बरिंग का अगर हम टेम्पलेट उठाएंगे तो ऊपर आइकन प्लम्बरिंग से रिलेटेड आएंगे, तो इस तरह से हम इनको टेम्पलेट बोलते हैं। अगर मैं न्यू करता हूँ यहाँ पे तो मैं आर्किटेक्चर जो है अभी इसी के बारे में बात करते हैं, इसी को मैं ओके कर देता हूँ, ओपन। ये हमारा Revit architecture बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है, ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपका मेनू बार्स हैं, आइकन्स हैं इसको बनाने के लिए। ये प्रॉपर्टी यहाँ पे आप देखेंगे लेफ्ट में जो प्रॉपर्टी बॉक्स है और उसके नीचे जो आपका प्रोजेक्ट ब्राउज़र है, ये दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट आने वाली है पूरे आर्किटेक्चर के ट्यूटोरियल सीरीज़ में, इन दोनों का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। उसके बाद आप जो स्क्रीन है, वर्किंग स्क्रीन जहाँ पे हम काम करेंगे, वहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ आपको ये दिखाई दे रहे हैं बॉक्स प्लस ट्रायंगल, कुछ सिंबल्स, ये डायरेक्शन के हैं, जैसे कि ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट साउथ है, ठीक है। ऊपर से हम देख रहे हैं चारों डायरेक्शन हमें दिखाई दे रही है। उसके बाद अगर यहाँ आते हैं तो यहाँ प्रॉपर्टीज़ है, जो भी कुछ हम बनाएंगे उसकी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे आ जाएगी। उसमें एडिट करना है, उसके स्केल में, डायमेंशंस में, किसी भी चीज़ में एडिट करना है तो हम यहाँ से एडिट कर सकते हैं। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ फ्लोर प्लान्स, लेवल्स। कोई भी बिल्डिंग आप देखते हो तो उसके फ्लोर्स होते हैं, वो level one, level two, level three, level four, और इसको लेवल जीरो मान लेते हैं, लेवल वन। तो इस तरह से कोई भी बिल्डिंग होती है उसमें लेवल्स होते हैं, तो ये लेवल्स हैं। उसके बाद सीलिंग, अगर आप बिल्डिंग में देखोगे, मान लीजिए फर्स्ट लेवल है, ठीक है, यहाँ पे स्लैब है, अगर हम इसको देखना चाहते हैं इसको, तो सीलिंग हो गया। अगर फर्स्ट लेवल को देखना चाहते हैं यहाँ से, तो वो हो गया आपका लेवल, ठीक है। उसके बाद है वो आपके पास है डायरेक्शंस, ठीक है, आप किस डायरेक्शन से उस अपने प्रोजेक्ट को देखना चाहते हैं, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी आगे आपको क्लियर समझ में आ जाएगी इनका क्या है, ऊपर आइकन्स है सारे के सारे, ठीक है। इसके बाद ये पैनल है, व्यू पैनल है, ठीक है। तो कोई भी सॉफ्टवेयर है सिविल इंजीनियर्स और आर्किटेक्चर से रिलेटेड और मैकेनिकल इंजीनियर से रिलेटेड, उसमें सबसे पहला स्टेप होता है यूनिट। सबसे पहला स्टेप होता है यूनिट चेंज करना। तो इसमें आर्किटेक्चर में सिंपल ऑटोकैड की तरह you press किया और एंटर किया तो यूनिट आ चुकी है, यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं यूनिट, ठीक है। डेसिमल्स की प्लेस, यूनिट का सिंबल और ये जो डिफ़ॉल्ट है अभी हम यही रहने देते हैं, मिलीमीटर, एरिया मीटर में और सब चीज़ें मीटर किलोग्राम मीटर में, लेकिन लेंथ है मिलीमीटर में, ठीक है। ओके कर देते हैं। तो हमारी यूनिट सेट हो चुकी है। क्या किया हमने यूनिट के लिए, यू, उसके बाद हमने एंटर किया, सिंपल। अच्छा चलिए नेक्स्ट आते हैं। यूनिट सेट हो चुकी है। अब सेट करना होता है हमें कि जो आप बिल्डिंग बना रहे हो, जो आप जो भी स्ट्रक्चर बना रहे हो उसमें कुछ हाइट होगी, कुछ लेवल्स होंगे। मान लीजिए आप एक फ्लोर की बिल्डिंग बना रहे हो तो लेवल ज़ीरो हो गया उसका और लेवल वन हो गया, ठीक है। और आपको बीच में भी कुछ काम, यहाँ पर भी कुछ काम करना है, विंडो बनाने को, तो यहाँ लेवल बनाना होगा, तो लेवल वन ये लेवल टू होगा, ठीक है। यानी कि आपको ये सोचना है कि हम कितने लेवल देने, कहाँ कहाँ हमें काम करने की ज़रूरत है, उतने लेवल्स देने हैं। तो लेवल्स कैसे देते हैं, सबसे पहले हम नॉर्थ पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहले से दो लेवल आ रहे हैं, लेवल वन और लेवल टू। यूनिट एम एम में है तो ये फोर मीटर हो गया, ठीक है। ये dash dash line level line है और यहाँ पे ये लेवल लाइन की आईडी है। अगर मैं इस फोर थाउजेंड पे क्लिक करके इसको थ्री थाउजेंड कर दूँ, एंटर कर दूँ, तो लेवल क्या हो गया हमारा थ्री थाउजेंड। अब देखिए जरा, जब मैं इस लाइन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एक टिक मार्क आता है। इस टिक पे अगर मैं क्लिक करूँ, हटाऊँ, उसे चेक मार्क से हटाऊँ, तो यहाँ से जो आईडी है ये हट जाती है। और अगर यहाँ पर भी एक टिक मार्क आ रहा होगा, इस पर क्लिक करता हूँ तो इस पर भी आईडी आ जाती है। दरअसल ये क्या है, कुछ नहीं है, जो लेवल लाइन है इसकी आईडी है। यहाँ पे कभी-कभी ये इतनी पास-पास होती है कि इनके सर्कल इतने बड़े हैं कि वो आपस में ओवरलैप हो जाते हैं। मान लो ये पास-पास आ जाए तो ओवरलैप हो जाएंगे, तो हम एक साइड इधर लगाते हैं आईडी, दूसरी साइड उधर लगा सकते हैं आईडी। और ये देखिए डिस्टेंस भी दिखा रहा है। तो ये दो लेवल हमारे पास पहले से हैं और नेक्स्ट लेवल हमें डिसाइड करना। आज की वीडियो में केवल लेवल बनाना ही हम सीखेंगे, ठीक है। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी, दस मिनट से ज़्यादा कोई वीडियो नहीं बनाता मैं, तो इसलिए दस मिनट से ऊपर होते वीडियो में स्टॉप कर दूंगा। तो लेवल फर्स्ट और सेकंड हमारे पास है, और लेवल हम कैसे क्रिएट करें, तो यहाँ पे देखिए एक लेवल का आइकन है, एल एल भी प्रेस कर सकते हैं आप, एल एल एंटर।
ठीक है, या फिर आप यहाँ से डायरेक्ट जा सकते हैं। आर्किटेक्चर टैब के अंदर लास्ट में है लेवल, लेवल पे क्लिक किया। अब यहाँ पे दो लाइनें दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे आप किसी भी आइकन पे क्लिक करोगे तो उसका एक मॉडिफाई पैनल आएगा, ये मॉडिफाई पैनल। तो लेवल पे क्लिक किया तो उसका मॉडिफाई पैनल आ रहा है, ठीक है। मॉडिफाई फाइल में दो लाइनें आ रही हैं, देख रहे हो आप, एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, दोनों लाइन का अपना अलग रोल है। अगर मैं फर्स्ट लाइन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देख माउस को ले आता हूँ तो देखिए माउस जो टॉप वाला लेवल है उससे जैसे ही ऊपर नीचे ले आ रहा हूँ तो कुछ डिस्टेंस दिखा रहा है, वो कह रहा है कि नेक्स्ट लेवल कहाँ बनाना है। तो जैसे कि या तो माउस को ड्रैग करके आप क्लिक कर दीजिए, ठीक है, जैसे कि मैं तीन हज़ार बना ये क्लिक कर दिया, और क्लिक करने के बाद माउस को दूसरी साइड में आप जो इमेजिनरी लाइन आ रही है इंटरसेक्ट करते हुए क्लिक कर दीजिए, तो एक लेवल ये बन गया आपका थ्री मीटर पे, ठीक है। अब स्कैप बटन दबाएंगे कीबोर्ड का, नॉर्मल का। अब यहाँ पे आपको एक डाउट आ रहा होगा, एक मिनट स्कैप दो बार दबाते हैं जिससे हमारा लेवल वाला फंक्शन भी चला जाए। ये आ रहा होगा कि भाई ये तो यहीं तक बनी है, यहाँ तक बननी चाहिए थी, इसको करना पड़ेगा। तो इस पर क्लिक किया है तो आपका आ रहा है एक बबल, इस पर क्लिक करके ड्रैग करते हुए इमेजिनरी लाइन आएगी इंटरसेक्ट, यहाँ छोड़ देना है, ठीक है। स्कैप बटन दबाना है, एक लेवल ये हो गया। तो दोबारा जाते हैं लेवल पे हम, और यहाँ पे फर्स्ट लाइन है, मैंने कहा था कि एक तो माउस को ड्रैग कर सकते हैं, डायरेक्ट टाइप कर सकते हैं। मैंने डायरेक्ट टाइप किया बिना कहीं क्लिक करे, और ये देखिए पॉइंट इसने ले लिया। स्कैप बटन दबाना है और इसको बबल को ड्रैग करके हम यहाँ तक, या इसको ड्रैग नहीं करना, आप यहीं से लेवल बनाना स्टार्ट करोगे तो सीधा वहाँ पॉइंट बन जाएगा, ठीक है। अब मैंने ये कहा था कि लेवल के अंदर एक और लाइन है, ये वाली लाइन, इस पर अगर क्लिक करते हो तो यहाँ पूछता है ऑफसेट। ऑफसेट में अगर मैं डाल दूँ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड यानी टू पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। और अब मैं एंटर करने के बाद अगर मैं इस लाइन पे क्लिक करता हूँ, जिस भी लाइन पे क्लिक करूँगा उसके ऊपर 2.5 मीटर पे एक और ग्रिड लाइन बन जाएगी आपकी लेवल लाइन। देखिए इस पर क्लिक किया, इस पर क्लिक हो गया। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ ये बन गया, इस पर क्लिक करता हूँ ये बन गया, ठीक है। और जो आपका रॉन्ग बना है उसको डिलीट भी कर सकते हैं कीबोर्ड से, यहाँ से कोई भी चीज़ आप सेलेक्ट करो और कीबोर्ड से डिलीट कर दो। तो देखिए हमारे लेवल बन चुके हैं। नॉर्थ से जब हम देख रहे हैं तो ये लेवल में जितने लेवल होंगे उतने ही आपके सीलिंग प्लान्स होंगे। यहाँ देख रहे हैं हमने यहाँ पे एट लेवल बनाए हैं क्योंकि लेवल ज़ीरो को भी काउंट किया है, और एट लेवल ये आपके बन चुके हैं आपके सीलिंग प्लान में। तो इस तरह से हम बनाते हैं लेवल, बहुत सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है। हमने क्या किया, एक बार और मैं जाता हूँ कि हम यहाँ पे नॉर्थ पे डबल क्लिक किया हमने, ये सेटिंग आ गई। उसके बाद हमने इस आर्किटेक्चर टैब में लेवल पे गया, यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक है आप क्लिक करके यहाँ पे ऐसे माउस को ड्रैग करके बना सकते हैं इस तरह से। अच्छा मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ, अगर मैं इसी पॉइंट से लूँ यूँ, तो मुझे वो फिर बबल को स्ट्रेच करने की ज़रूरत नहीं होगी, ये बन गया। और दूसरा पॉइंट क्या है, ऑफसेट यहाँ पे डाल दिया मैंने 1500, डेढ़ मीटर, और मैं इस लाइन पर अगर क्लिक करूँगा तो डेढ़ मीटर पे लेवल बन गया। तो इस तरह से हम लेवल बनाते हैं। लेवल से होगा क्या कि हम स्ट्रक्चर के उस लेवल पे जाके काम कर सकते हैं, ठीक है। बीच में हमें काम कर नहीं कर सकते, वो एडवांस है, बीच में भी कर सकते हैं। क्या करना होगा, मॉडिफाई करनी होगी लेवल ग्रिड, क्या करना होगा वो आगे बात करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल इतना ही कि सबसे पहले हमें स्ट्रक्चर की यूनिट सेट करनी है, उसके बाद कितने लेवल का स्ट्रक्चर है हमें वो सेट करना है। तो ये आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। बहुत जल्दी Revit architecture की वीडियो आने वाली है, ये आज और कल भी होगी, धीरे धीरे शायद हाँ, दो एक दिन में दो वीडियो भी अपलोड हो सकती है, तो देखना ना भूलें। Thank you.